मक्का में टकरा गए दो तूफान और उसके बाद मची वो तबाही जिसने लोगों को हिलाकर रख दिया। आखिर कैसे टकरा जाते हैं दो तूफान और क्या होता है जब दो तूफान आपस में टकरा जाते हैं? आज के वीडियो में हम आपको दुनिया की तरफ तेजी से चले आ रहे एक ऐसे खतरे के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, कुछ दिन पहले खबर आ रही थी कि दुबई में भारी बाढ़ ने तबाही मचा दी थी। अभी यह खबर ठंडी भी नहीं हो पाई कि अब आंधी तूफान ने अपना रुख सऊदी अरब की तरफ कर लिया और सऊदी अरब के सबसे पवित्र शहर मक्का को अपना निशाना बनाना शुरू कर दिया है। भारी बारिश और आंधी तूफान ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। खबर आ रही है कि इस बार मक्का में दो तूफान आपस में टकरा सकते हैं और इस खबर ने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी है। लेकिन अब सवाल यह उठता है कि आखिर दो तूफान आपस में टकरा कैसे जाते हैं और जब दो तूफान आपस में टकराते हैं तो होता क्या है? दोस्तों, तूफान हमेशा से धरती के लिए अभिशाप साबित होते रहे हैं और जैसे जैसे वक्त बदल रहा है तूफान पहले से खतरनाक रूप लेते जा रहे हैं। साल उन्नीस सौ उन्यासी में पूर्वी पाकिस्तान, जो अब बांग्लादेश है, वहां भोला नाम का तूफान आया था। यह तूफान इतना ज्यादा भीषण था कि इसने भयंकर तबाही मचाई और इस तूफान में करीब पांच लाख लोगों की जान चली गई थी। बंगाल की खाड़ी से उठकर चले इस तूफान की शुरुआत आठ नवंबर 1970 को हुई थी और यह 12 नवंबर को पूर्वी पाकिस्तान से जाकर टकराया था। इसके अलावा नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मिस्र के द्रोण का क्षेत्र में तूफान के चलते पांच लोगों की मौत हो गई थी। तेल के तीन भंडार टैंकों में बिजली गिरने से 5000 टन का तेल बर्बाद हो गया था। वैज्ञानिकों के अनुसार एक ट्रॉपिकल साइक्लोन या चक्रवाती तूफान को उसकी तीव्रता के अनुसार एक से पांच तक रैंक किया जा सकता है और एक तूफान को पांचवी रैंक तक पहुंचने में काफी टाइम लगता है। लेकिन पिछले कुछ समय में कई ऐसे एग्जाम्पल देखने को मिले हैं जिसमें तूफान ने बहुत ही कम समय में रैंक एक से पांच तक का सफर तय कर लिया है। 2023 में आने वाला हैरिकेन लीक इसका एक उदाहरण है, जिसने रैंक एक से पांच तक का लेवल केवल 24 घंटे में पूरा कर लिया था। इसके अलावा पहले आने वाले तूफानों का डायमीटर 500 किलोमीटर के आसपास होता था, लेकिन उन्नीस सौ उन्यासी में आए टाइफून टिप ने इस भ्रांति को भी खत्म कर दिया, क्योंकि इसका डायमीटर 2000 किमी तक था, यानी कि इसने आधे अमेरिका को कवर कर लिया था। इस तूफान के समय 306 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलीं, जिसने हजारों घरों को तबाह कर दिया। इसके बाद 2023 में आया तूफान फ्रेडी, इसने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया, क्योंकि इसका डायमीटर पूरे अट्ठासी हजार किलोमीटर फैला था। यह अब तक का सबसे लंबी दूरी तय करने वाला तूफान भी माना जाता है। लेकिन यह तो बात हुई तूफान आने की। अब बात करते हैं जब दो तूफान आपस में टकरा जाते हैं तब क्या होता है। ऐसी एक घटना देखने को मिली थी सन उन्नासी में, जब प्रशांत महासागर में माइक्रोनेशिया नामक एक जगह पर तीन तूफान एक साथ बन रहे थे। ऐसे में बीच वाले तूफान ने बाकी के दो तूफानों को अपने अंदर समा लिया या उन पर कब्जा कर लिया और इस वजह से एक बहुत ही भयानक तूफान टाइफून टिप बना, जिसने 2000 किलोमीटर तक का सफर तय किया। दोस्तों, जब दो तूफान या चक्रवात एक ही दिशा में घूमते हैं और एक दूसरे के करीब आते हैं तो वे एक साझा केंद्र के चारों ओर तेजी से घूमने लगते हैं, जहां दो चक्रवात आपस में टकराते हैं। यह घटना फुजिवारा इफेक्ट के रूप में जानी जाती है। फुजिवारा इफेक्ट पैदा होने के लिए दोनों तूफानों के केंद्र एक दूसरे से 1400 किलोमीटर से कम दूरी पर होने चाहिए। फुजिवारा इफेक्ट में एक संभावना यह होती है कि अगर एक तूफान दूसरे से अधिक शक्तिशाली है तो छोटा तूफान विशाल तूफान में गुम हो जाएगा। दूसरी संभावना है कि अगर लगभग समान ताकत के दो तूफान एक दूसरे के पास से गुजरते हैं तो वे एक साझा केंद्र बना सकते हैं, आपस में मिल सकते हैं या अलग-अलग रास्तों पर जाने से पहले अस्थायी रूप से एक दूसरे के चारों ओर चक्कर लगा सकते हैं। तीसरी संभावना सबसे कम लेकिन सबसे खतरनाक होती है, जब दो काफी शक्तिशाली चक्रवात मिलकर एक सुपर साइक्लोन बना सकते हैं, जिससे भीषण विनाश हो सकता है। चौथी संभावना वो होती है जिसमें छोटे तूफान का एक हिस्सा वायुमंडल में गायब हो जाता है, जबकि पांचवीं संभावना में छोटा तूफान पूरी तरह से वायुमंडल में खो जाता है। इस घटना की पहचान सबसे पहले एक जापानी मौसम वैज्ञानिक सकुहेई फुजिवारा ने की थी, इसीलिए इस घटना को उनके नाम पर फुजिवारा इफेक्ट कहा जाता है। लेकिन अब यह इफेक्ट भी वैज्ञानिकों की परेशानी को कम नहीं कर पा रहा है, क्योंकि पिछले कुछ समय से तूफानों की चाल एकदम से बदल गई है। कई बार तो वैज्ञानिक अपनी इतनी एडवांस्ड तकनीक के बावजूद यह बताने में भी नाकाम हो जाते हैं कि तूफान का असली रास्ता क्या है और वो किस दिशा में आगे जाएगा। सन 2009 में जब दो तूफान टाइफून परामा और टाइफून मलोर आपस में टकरा गए थे, तब भी वैज्ञानिक उसका रास्ता नहीं बता पाए थे। असल में तूफान आने का कारण समुद्र का तापमान ही होता है। चक्रवाती वर्षा तब होती है जब गर्म नम हवा ठंडी शुष्क हवा के संपर्क में आती है। पानी के ऊपर की हवा गर्म होकर ऊपर उठती है, जिससे कम दबाव का क्षेत्र बनता है। पृथ्वी अपनी धुरी पर लट्टू की तरह घूमती रहती है। इस वजह से यह हवा सीधी दिशा में न आकर घूमने लगती है और चक्कर लगाती हुई उस जगह की ओर आगे बढ़ती है। इसे साइक्लोन या चक्रवात कहते हैं। साइक्लोन किसी जगह पर बहुत कम दबाव की स्थिति में बनते हैं और ऐसे में बड़े क्षेत्र से हवा खींचना शुरू कर देते हैं। जब हवा निम्न दबाव केंद्र में इकट्ठी हो जाती है तो ऊपर उठने लगती है।
जो हवा इसमें इकट्ठी होती है उसमें बड़ी मात्रा में नमी होती है। ये ऊपर जाकर बारिश वाले बादल में बदलते हैं और तूफान के साथ चल पड़ते हैं। ये बादल इतनी बड़ी संख्या में होते हैं कि सैकड़ों हाथियों के वजन के बराबर बारिश साथ लेकर चलते हैं। जब तूफान कहीं टकराता है तो फिर उस इलाके में जबरदस्त आंधी के साथ बारिश शुरू हो जाती है। चूंकि एक तूफान बहुत बड़े क्षेत्र से हवा खींचता है, लिहाजा उसका प्रभाव भी काफी बड़े एरिया तक होता है, जिन्हें प्रेडिक्ट करना आसान नहीं होता। और वक्त के साथ तूफान और भी अनप्रिडिक्टेबल होते जा रहे हैं। और इसका सबसे बड़ा कारण हम सब जानते हैं। जी हां, इसका कारण कहीं ना कहीं हम सब इंसान हैं, क्योंकि यह जो मौसम में बदलाव हम देख रहे हैं यह क्लाइमेट चेंज की वजह से है। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से समुद्र का तापमान तेजी से बढ़ रहा है और इस वजह से तूफानों के आने की तीव्रता भी बदल रही है। धरती की सतह का तापमान तेजी से बढ़ रहा है, जिस वजह से ग्लेशियर पिघलने लगे हैं और समुद्र का जल स्तर तेजी से ऊपर आ रहा है। और इस वजह से आज समुद्र के किनारे बसे कई शहरों पर डूबने का खतरा मंडरा रहा है। मौसम लगातार इंसान को चेतावनी दे रहा है। कहीं झुलसाने वाली गर्मी ने लोगों का जीना मुहाल कर रखा है, तो कहीं बर्फ की चादर ने लोगों की जिंदगी को दुश्वार बना दिया है। और बाढ़ का रौद्र रूप तो हम सब देख ही रहे हैं। यूएई और सऊदी अरब जैसे देश जो कि हमेशा से पानी की कमी से जूझते रहे हैं, आज वहां भी बाढ़ और आंधी तूफान ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है। दोस्तों, अगर हम अपनी धरती को सेफ रखना चाहते हैं तो हमें अभी से सही कदम उठाने होंगे, वरना हमारी आने वाली जनरेशन शायद धरती का यह रूप नहीं देख पाए या शायद उनके आने तक यह दुनिया ही खत्म हो जाए। यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं।